अखिल भारतीय क्षत्रिय महासभा के तत्वावधान में आर्थिक आधार पर आरक्षण, सामाजिक समरसता एवं इतिहास संरक्षण की मांग को लेकर 9 अगस्त से 7 अक्टूबर तक कश्मीर से लेकर उत्तर भारत तक तीसरी रथयात्रा निकाली है। यह रथयात्रा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, chhattisgarh, उड़ीसा, झारखंड, बिहार, असम, मेघालय, उत्तर प्रदेश होते हुए 7 अक्टूबर को दिल्ली के जंतर मंतर में संपन्न होगी। अखिल भारतीय क्षत्रिय महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बताया कि इसके पूर्व वर्ष 2010 में कश्मीर से कन्याकुमारी और 2017 में कन्याकुमारी से दिल्ली तक दो बार आर्थिक आधार पर आरक्षण की मांग को लेकर रथयात्रा निकाली गई थी। परिणाम स्वरूप पूरे देश में जन जागरण हुआ और।
9 अगस्त के क्रांतिकारी दिवस पर हमने जम्मू से राष्ट्रव्यापी तीसरी रथयात्रा देश में सभी जातियों के लिए, चाहे वो आरक्षित वर्ग हैं चाहे अनारक्षित जातियां हैं, सभी जातियों के गरीब लोगों के लिए आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया जाए, इसको लेकर हमने शुरू की है। और इससे पहले सन 2010 में और 2017 में दो रथ यात्राएं 8 महीने तक की 70,000 किलोमीटर का सफ़र तय करके हमने आर्थिक आधार पर आरक्षण की मांग की, जिसके बाद 2017 की रथयात्रा के बाद केंद्रीय सरकार ने 10% आरक्षण आर्थिक आधार पर देने की बात की। लेकिन हमारी तो मांग, सतत मांग ये है कि जातिगत आरक्षण समाप्त हो। देश में जो गरीब लोग हैं, चाहे किसी भी जाति के हैं, किसी भी वर्ग के हैं, किसी भी संप्रदाय के हैं, उन गरीब लोगों को किसी भी पैमाने के तहत उनको आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया जाए। और दूसरी मांग जो है वो सामाजिक समरसता की है। साहब, सामाजिक समरसता कैसे आएगी? सामाजिक समरसता तभी आएगी जब सभी नागरिकों के साथ, सभी जातियों के साथ समान तौर पे बिहेवियर होगा, इंसाफ होगा और कोई जाति को लेकर मतभेद नहीं होगा। क्योंकि समय कम है। तीसरी बात यह है कि जो महान पुरुष हैं, हमारे महान पुरुषों के इतिहास को जाति विशेष के लोग जो हैं उनको जो है ना विकृत ना किया जाए, क्योंकि इन महान पुरुषों की जाति नहीं होती। ये पूरे देश के लिए, पूरे राष्ट्र के लिए महान होते हैं और किसी जाति विशेष के साथ इनका नाम जोड़ना न केवल उन महान पुरुषों का अपमान है, बल्कि पूरे देश का और पूरे राष्ट्र का अपमान है। धन्यवाद।
For more newsupdates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.